हेलो दोस्तों, आज हम मानव नेत्र के बारे में पढ़ेंगे। मानव नेत्र दिखता कैसे है, उसकी संरचना कैसी होती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि मानव नेत्र का जो आकार होता है वो कैसा होता है, गोलाकार, ठीक है। जितने भी जीव जंतु हैं उन सभी की आंखें कैसी होती हैं, गोलनुमा, है ना। अब इसके देख रहे होंगे इस संरचना के सबसे बाहर एक झिल्ली नुमा एक क्या दिखाई देती है, परत दिखाई देती है। ये झिल्ली नुमा आकार की रहती है, है ना। इसी को ही हम कहते हैं कॉर्निया। इसको क्या बोला जाता है, कॉर्निया, जो उभरा हुआ रहता है। जैसे आप लोग बच्चे लोग को देखे हुए हैं ना, उनकी आंखें बड़े बड़े दिखाई देती है। तो ये किसके कारण से होती है कि उनकी आंखें की जो कॉर्निया है वो ज़्यादा उभरी होती है। जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं उसमें हमारी जो कॉर्निया क्या होती जाती है, सिकुड़ते जाती है, ठीक है। तो इसका काम क्या है कॉर्निया का, तो कॉर्निया काम का क्या करता है कि ये इसी भाग से क्या होता है, कॉर्निया के माध्यम से ही प्रकाश हमारी नेत्र लेंस में प्रवेश करता है, ठीक है। और इसी कॉर्निया को ही हम क्या करते हैं, अगर सुने होंगे कि उस किसी ने अपना नेत्र दान कर, कर दिया, ठीक है, तो इन लोग क्या पूरी नेत्रों को दान कर देते हैं, निकाल के दे देते हैं, तो ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो ये नेत्रदान मतलब क्या होता है, सिर्फ हमारी आँखों के कॉर्निया को ही क्या कर लिया जाता है, निकाल के दान में दिया जाता है, ठीक। और ये कॉर्निया कभी-कभी आकृति में क्या हो जाती है, असामान्य हो जाती है, जिसके कारण से उस व्यक्ति को धुंधला दिखाई देता है। और इसी को हम क्या कहेंगे, दृष्टि, इस जो रोग है, है ना, इसको हम कहेंगे दृष्टि वैषम्य। क्या बोला जाता है, दृष्टि वैषम्य, जिसके कारण से उस व्यक्ति को क्या हो जाता है, धुंधला दिखाई देता है, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको कि अगर किसी व्यक्ति को धुंधला दिखाई दे रहा है तो इसका कारण क्या है, ठीक। तो इसका कारण क्या है, कॉर्निया जो है वो कैसी हो गई है, आकृति में असामान्य हो गई है, ठीक है। अब इसके बाद हम आते हैं कि कॉर्निया, जैसे हमारी आंखों को देखे होंगे तो आंखों के ऊपरी ठीक है, आँखों के ऊपर में क्या होता है? आईलिड होती है, ठीक है, पलक जिसको बोला जाता है, है ना। तो ये जो पलकें होती है, ठीक, ये पलकें क्या काम करती हैं हमारी आँखों में? तो पलक को देखे होगे, जैसे कोई व्यक्ति अचानक हमारी आँखों के पास पेन ले आता है या कुछ भी ले आता है, तो आँखें, आँख की जो पलकें होती है वो तुरंत क्या हो जाती है, बंद हो जाती हैं, ठीक। तो हमारी जो पलकें होती है वो हमारी आँखों की क्या करती है, सुरक्षा करती है, ठीक है। आँखों की क्या करती है वो, सुरक्षा करती है, ठीक है ना। अभी इसी पलकों के किनारे किनारे में छोटे छोटे बाल होते हैं, है ना, जिसको हम क्या कहते हैं, बरोनिया, ठीक। और ये भी क्या करती है, बाह्य सुरक्षा करती है। अगर धूल आ रहा है, मिट्टी आ रही है उड़ के, तो ये अपने बालों में क्या कर लेती है, उसको फंसा लेती है, जिसके कारण से हमारे आँख के अंदर ये धूल कण क्या नहीं हो पाती है, जा नहीं पाती है, ठीक। उस इसी आईलिड के जस्ट नीचे में एक सफ़ेद परत पाई जाती है, एक पतली झिल्ली नुमा सफ़ेद परत पाई जाती है, जिसको हम कहते हैं मायोबोमियन। क्या कहते हैं? माइबोमियन ग्रंथि। इस ग्रंथि का नाम क्या है? माइबोमियन ग्रंथि, ठीक। और इसी के कारण ही, इसी ग्रंथि के कारण ही क्या होता है, हमारी आंखों में देखे होंगे किनारे किनारे कीचड़ जमा हो जाते हैं, है ना। तो ये जो माइबोमियन ग्रंथि होती है वो क्या करती है, तरल चिपचिपा पीले रंग का पदार्थ निकालती है, जिसके कारण से धूल मिट्टी हमारी आंखों में जमा नहीं होती, है ना। और ये आंखों के किनारे में क्या हो जाती है, इकट्ठी हो जाती है, जो जिसको हम आ, क्या कहते हैं, कीचड़ कहते हैं, है ना। तो ये हो गई हमारी आईलिड का काम, है ना। और इसमें कौन सी ग्रंथि पाई जाती है? तीसरा जो हो वो है हमारा नेत्र लेंस, ठीक। ये क्या है, नेत्र लेंस है, ठीक। इसके पहले हम नेत्र श्लेष्म के बारे में पढ़ लेते हैं, ठीक है। ये नेत्र श्लेष्म होता क्या है, किसके बारे में हम पढ़ेंगे? नेत्र श्लेष्म। नेत्र श्लेष्म, ठीक, तो नेत्र श्लेष्म होता क्या है, जैसे आप अपनी आँखों को देखेंगे तो हमको अपने आँखों में तीन भाग मुख्य रूप से दिखाई देते हैं, एक सफ़ेद रंग का, एक काले रंग का, ठीक है, उसके अंदर में एक और काले रंग का, ठीक। तो हमारी आँखों में जो सफ़ेद रंग का पार्ट होता है, सफ़ेद भाग रहता है, उसी को ही हम क्या कहते हैं, नेत्र श्लेष्म कहते हैं, ठीक है। सफ़ेद परत को ही हम क्या बोलेंगे, सफ़ेद परत, ये याद रखना है। सफ़ेद परत को हम क्या कहते हैं, नेत्र श्लेष्म, ठीक है। अब इस नेत्र श्लेष्म का काम क्या है, तो यह भी हमारी आंखों में एक पतली झिल्ली नुमा आकृति लिए हुई रहती है, है ना। और इनका भी काम है कि ये बाहरी जितनी भी धूल मिट्टी कड़े आती है, है ना, उसको रोक के रखती है। और साथ ही साथ जैसे आँखों में अगर मिट्टी कण प्रवेश कर जाते हैं तो बीच में देखे होंगे कि हमार हमारे आँखों का जो सफ़ेद वाला भाग है वो किस में बदल जाता है, लाल में, है ना, लाल हो जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं, आँख आना बोलते हैं, है ना। तो ये किसके कारण से होता है कि उसकी नेत्र श्लेष्म की झिल्लियाँ डैमेज हो जाती हैं, ठीक है, जिसके कारण से हमारी आँख के जो श्लेष्म क्या है, नेत्र श्लेष्मक है, वो क्या हो जाती है, लाल रंग में बदल जाती है, ठीक है। इसी में देखेंगे कि हमारी आँखों में आंसू कैसे आते हैं, तो लेक्राइमल ग्रंथि, ठीक, इसका जो कारण है किसके कारण से होता है, लेक्राइमल ग्रंथि, जिसके कारण से हमारे आँखों में चाहे हम खुश, ज़्यादा खुश हो जाते हैं या ज़्यादा दुखी होते हैं, जिसके कारण ये ग्रंथि क्या हो जाती है, एक्टिव हो जाती है और हमारे आँखों से क्या निकलने लग जाते हैं, आंसू निकलने जा निकलने लग जाते हैं। और ये जो रेक्राइमल ग्रंथि होते हैं ये हमारी आँखों के क्या हो जाते हैं, किनारे में रहते हैं, ठीक है, बाहरी कोनों के किनारे में रहते हैं। और ये क्या करते हैं, बीच बीच में एक तरल चिपचिपा पदार्थ निकालते रहते हैं और यही हमारे क्या कहलाता है, आंसू कहलाता है, है ना। अब आते हैं कि प्यूपिल क्या होता है। तो ये जैसे कॉर्निया के जस्ट बाद में हमारी आंखों में क्या पाए जाते हैं, आइरिस, ठीक है, ये आइरिस है।
और ये जो आयरिस होते हैं, ये देखे होंगे किसी किसी मनुष्य का आँख कैसा होता है, नीले रंग का रहता है, काले रंग का रहता है, भूरे रंग का रहता है। तो ये जो आयरिस होता है वो अपने माता पिता के किसके कारण से होता है, जीन्स के कारण से इसका कलर निर्धारित होता है। ठीक, अब इसी आइरिस के बीचों बीच में एक छिद्र होता है जिसको हम कहते हैं प्यू प्यूपिल या पुतली। ठीक, आइरिस के बीचों बीच में एक क्या होता है, आइरिस के बीचों बीच में एक छिद्र होता है जिसको हम क्या कहेंगे, प्यूपिल कहते हैं। और जो प्रकाश कॉर्निया से प्रवेश होती है वो फिर पुतली के माध्यम से हमारे लेंस तक जाती है, है ना। तो इस प्यूपिल में क्या होता है, आँखों के बीचों बीच एक छिद्र जिसको हम क्या कहते हैं, पुतली कहते हैं, ये प्रकाश को कहाँ, रेटिना तक पहुंचाती है। ठीक, और ये ही क्या करती है, जैसे कि हम अधिक प्रकाश में है बाहर, है ना, हमारी आँखों में अगर अधिक प्रकाश पड़ रही है तो ये पुतली क्या हो जाती है, सिकुड़ जाती है। और जब हम अंधेरे में जाते हैं तो हमको दिखाई कम दिखाई देता है, है ना, तो वो क्या हो जाती है, पुतली फैल जाती है। तो ये अपनी आवश्यकता के अनुसार क्या होती है, फैलती और सिकुड़ती है, जिससे हम क्या कर सकते हैं, आसानी से उस वस्तु को देख सकते हैं। ठीक, अब आते हैं कि लेंस, है ना, मानव लेंस, नेत्र लेंस। तो यह जो लेंस होती है, पुतली के रास्ते में जो भी प्रकाश आता है उसी प्रकाश को वह किस पे भेज देता है, रेटिना पे। किस पे भेज देता है, रेटिना पे। ठीक है, और आकार जो इसका होता है, इसका उभयोत्तल होता है, जैसे कि आप देख रहे हो चित्र में, है ना। तो हमारा जो लेंस है, जिस प्रकार से उत्तल लेंस होता है, सेम उसी प्रकार से हमारे नेत्र लेंस भी होते हैं। अब आयु बढ़ने के साथ साथ यह क्या हो जाता है, कुछ चपटा और भूरे रंग का हो जाता है। ठीक, देखेंगे इसी से क्या होती है बीमारी, मोतियाबिंद। ठीक, अगर लेंस के, इसी लेंस के ऊपर में सफ़ेद रंग की परत चढ़ जाती है तो हमको कौन सा रोग हो जाता है, मोतियाबिंद। ठीक है, और जो डॉक्टर होते हैं मोतियाबिंद का जब ऑपरेशन करते हैं तो ये लेंस में जो पतली झिल्ली चिपक जाई रहती है, जिसको मोतियाबिंद कहते हैं ना, उसी को क्या करती है, हटाती है, जिससे हमारी आँख फिर से क्या हो जाती है, ठीक हो जाती हैं, है ना। लेकिन अगर किसी कारणवश से अगर हम इस मोतियाबिंद को इलाज नहीं करवाते हैं तो वह क्या हो जाता है, वो परत जमते जाती है और काला मोतियाबिंद में बदल जाती है। और फिर इसका इलाज क्या होता है, डिफ़िकल्ट होता है, ठीक है। हमारी आँखों के किनारे में देखे होंगे क्या होते हैं, पेशियाँ पाई जाती हैं, है ना। ये पेशियाँ क्या करती हैं, आँखों को आँखों को क्या करती है, पकड़ के रखे रहती हैं, जिसके कारण से हमारी जो आँखें होती हैं वो क्या करती है, मूवमेंट करते रहती हैं। अब आते हैं रेटिना, ठीक। जो रेटिना होता है इस पे जो वस्तु होती है वो कैसी बनती है, जब हम आ, प्रकाश हमारी नेत्र लेंस पे पड़ती है, रेटिना से होते हुए वो रेटिना में आती है, तो यहाँ पर जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा बनता है, उल्टा बनता है, ठीक है। तो यहाँ रेटिना में दो प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं। एक जो कोशिकाएं पाई जाती है उसको छड़ कोशिका कहते हैं। कौन सी कोशिका कहते हैं? छड़ कोशिका। और दूसरी क्या पाई जाती है? शंकु कोशिका। क्या पाई जाती है? शंकु कोशिका, ठीक। अब इन सबका अलग-अलग काम है, छड़ कोशिका का और सं, सॉरी शंकु कोशिका का। छड़ कोशिका क्या कहती है? ये अंधेरे में प्रकाश की तीव्रता को बताती है। और शंकु कोशिका क्या करती है? ये तीव्र प्रकाश में रंग को पहचानने में मदद करती है, ठीक है। इस।